Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. तो देखिए, आज मैं आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। यह वीडियो आपको आगामी पेपर VDO, VPDO, कनिष्ठ सहायक, पटवारी, लेखपाल आदि परीक्षाओं में काफ़ी मदद करेगा। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड की प्रमुख जल विद्युत परियोजना के बारे में। तो आप सभी से निवेदन है कि आप सभी लोग हमारी वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें और बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 4.4 के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इम्पोर्टेंट अपडेट्स पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती है। लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। देखिए, आज की वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड में निर्माणाधीन परियोजनाएं। पहले बात करते हैं राष्ट्रीय ताप विद्युत संयंत्र के अधीन जो परियोजनाएं हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। पहला है देखिए लोहारी नागपाला परियोजना। लोहारी नागपाला परियोजना, इसकी विद्युत क्षमता है 600 मेगावाट और ये निर्माण हो रहा है इसका भागीरथी नदी पर और ये उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। अगला है आपका लाटा तपोवन परियोजना। लाटा तपोवन परियोजना, इसकी विद्युत क्षमता है 310 मेगावाट और निर्माण हो रहा है इसका अलकनंदा नदी पर और ये चमोली जनपद में स्थित है। देखिए, काफ़ी इम्पोर्टेंट है आपके ये परियोजनाएं क्योंकि हर पेपर में कोई ना कोई परियोजना पूछा ही जाता है, तो आप नोट डाउन जरूर कर लें। अगला है तपोवन विष्णुगाड़ परियोजना। तपोवन विष्णुगाड़ परियोजना, इसकी विद्युत क्षमता है 520 मेगावाट। निर्माण इसका हो रहा है पश्चिमी धौलीगंगा पर और ये चमोली जनपद में है। चमोली जनपद के रैणी गांव के समीप 7 फरवरी 2021 को नंदा देवी हिमनद का एक हिस्सा टूटने से तपोवन विष्णुगाड़ परियोजना का अधिकांश हिस्सा अत्यधिक क्षतिग्रस्त हो गया है, तो आप ये भी ध्यान में रखें। अगला है रुपसिया बगड़ खसिया बगड़ परियोजना। रुपसिया बगड़ खसिया बगड़ परियोजना जो है इसकी विद्युत क्षमता है 260 मेगावाट और ये निर्माण हो रहा है इसका गोरी नदी, गोरी गंगा नदी पिथौरागढ़ में। इसका निर्माण गोरी गंगा नदी पिथौरागढ़ में हुआ है। अगला है राष्ट्रीय जल विद्युत निगम के अधीन, राष्ट्रीय जल विद्युत निगम के अधीन जितनी भी परियोजनाएं हैं उसमें हम डिस्कस करेंगे। तो आप देखिए, सबसे पहले है व्यासी परियोजना। व्यासी परियोजना की कुल विद्युत क्षमता है 120 मेगावाट और इसका निर्माण यमुना नदी पर हुआ है। यमुना नदी उत्तरकाशी जनपद में है। ये व्यासी परियोजना जो है यमुना नदी पर है और उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। अगला है आपका लखवाड़ परियोजना। लखवाड़ परियोजना की कुल विद्युत क्षमता है 300 मेगावाट और इसका निर्माण हो रहा है यमुना नदी देहरादून में, तो आप ये भी याद रखेंगे। अगला है कोटली भेल फर्स्ट ए, ये परियोजना, इसकी विद्युत क्षमता है एक सौ पचानवे मेगावाट और इसका निर्माण गंगा नदी पर हुआ है और ये टिहरी जनपद में स्थित है। अगला है आपका कोटली भेल वन बी, तो इस Kotli Bhel B one, one B जो है ये परियोजना, इसकी कुल विद्युत क्षमता है 320 मेगावाट और इसका निर्माण गंगा नदी पर हो रहा है टिहरी गढ़वाल में, तो आप ये भी याद रखेंगे। अगला है कोटली भेल टू एच ई परियोजना, इसकी विद्युत क्षमता है 530 मेगावाट और इसका निर्माण गंगा नदी पर हुआ है टिहरी गढ़वाल में। अगला है खुर खरतोली लुमटी परियोजना। खरतोली लुमटी परियोजना जो है इसकी कुल विद्युत क्षमता है 55 मेगावाट और इसका निर्माण गोरी नदी पर हुआ है जो पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। अगला है टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के अधीन जो भी परियोजनाएं हैं उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। पहला है करमोली परियोजना। करमोली परियोजना की कुल विद्युत क्षमता 140 मेगावाट है, जिसका निर्माण जाड़ गंगा नदी उत्तरकाशी में है। ये निर्माण हो रहा है इसका जाड़ गंगा नदी पर और उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। अगला है किशाऊ परियोजना। किशाऊ परियोजना की कुल विद्युत क्षमता की बात करें तो इसकी विद्युत क्षमता है 600 मेगावाट और इसका निर्माण टोंस नदी पर हो रहा है जो देहरादून जनपद में स्थित है।
अगला है आपका जाड़ गंगा परियोजना। जाड़ गंगा परियोजना की कुल विद्युत क्षमता है 50 मेगावाट और इसका निर्माण जाड़ गंगा नदी पर हुआ है, जो उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। अगला है आपका विष्णुगाड़ पीपल कोटी परियोजना। विष्णुगाड़ पीपल कोटी परियोजना की कुल विद्युत क्षमता एक चार सौ चालीस मेगावाट है और इसका निर्माण अलकनंदा नदी पर हुआ है, जो चमोली जनपद में स्थित है। अगला है आपका मलेरी झेलम परियोजना। मलेरी झेलम परियोजना की कुल विद्युत क्षमता की बात करें तो 55 मेगावाट इसकी विद्युत क्षमता है और इसका निर्माण पश्चिमी धौला धौली गंगा नदी पे हुआ है, जो चमोली जनपद में स्थित है। अगला है आपका झेलम तामक परियोजना। झेलम तामक परियोजना जो है इसकी विद्युत क्षमता 60 मेगावाट है। 60 मेगावाट इसकी विद्युत क्षमता है और इसका निर्माण पश्चिमी धौली गंगा नदी पर हुआ है और ये झेलम तामक परियोजना चमोली जनपद में स्थित है। अगला है गोहना ताल परियोजना। गोहना ताल परियोजना की विद्युत क्षमता है 60 मेगावाट और इसका निर्माण विरही गंगा नदी पर हुआ है। गोहना ताल परियोजना चमोली जनपद में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। अगला है उत्तराखंड जल विद्युत निगम लिमिटेड के अधीन जितने भी जल विद्युत परियोजनाएं हैं उस उसके हम आगे डिस्कस करेंगे। तो पहला है आपका पाला मनेरी परियोजना। पाला मनेरी परियोजना इसकी विद्युत क्षमता है 480 मेगावाट और इसका निर्माण भागीरथी नदी पर हुआ है और ये पाला मनेरी परियोजना उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। अगला है पाला तिल पाला तिलोथ सेकंड परियोजना। पाला तिलोथ सेकंड परियोजना जो है इसकी विद्युत क्षमता है 105 मेगावाट और इसका निर्माण भागीरथी नदी पर हुआ है और ये उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। आगे देखिए, अगला है आपका बाबला नंद प्रयाग वन। बाबला नंद प्रयाग वन परियोजना इसकी विद्युत क्षमता की बात करें तो 300 मेगावाट बाबला नंद प्रयाग वन विद्युत परियोजना की विद्युत क्षमता है।
300 मेगावाट और इसका निर्माण अलकनंदा नदी पर हुआ है। और बावला नंद प्रयाग वन जो परियोजना है ये चमोली जनपद में स्थित है। अगला है आपका तामक लाटा परियोजना। तामक लाटा परियोजना की कुल विद्युत क्षमता की बात करें तो इसकी कुल विद्युत क्षमता है 280 मेगावाट और इसका निर्माण पश्चिमी धौली गंगा में हो रहा है। तामक लाटा परियोजना चमोली जिले में स्थित है। अगला है आपका सेला उर्दिक परियोजना। सेला उर्दिक परियोजना की कुल विद्युत क्षमता है 230 मेगावाट और इसका निर्माण काली नदी पर हो रहा है, जो पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। देखिए, सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड के अधीन जितनी भी परियोजना की हम आगे डिस्कस करेंगे। पहला है आपका नेटवाड़ मोरी परियोजना। नेटवाड़ परि, मोरी परियोजना, इसकी कुल विद्युत क्षमता की बात करें तो 33 मेगावाट इसकी विद्युत क्षमता है और इसका निर्माण टोंस नदी पर हुआ है। नैनवाड़ मोरी परियोजना उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। आप सभी इन जो परियोजनाएं मैं बता रही हूँ यहाँ पे आप नोट डाउन जरूर कर ले, काफ़ी इम्पोर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के दृष्टि से। कोई ना कोई परियोजना आपका पूछा ही पूछा जाएगा, तो आप नोट डाउन जरूर कर लें। आगे बढ़िए, आगे है आपका जखोली सांकरी परियोजना। जखोली सांकरी परियोजना की विद्युत क्षमता है 33 मेगावाट और इसका निर्माण टोंस नदी पर हुआ है, जो उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। अगला है देवसारी परियोजना। देवसारी परियोजना की कुल विद्युत क्षमता है 300 मेगावाट और ये बिरही गंगा नदी पर बन रहा है और जो चमोली जिले में स्थित है। अगला है आपका राष्ट्रीय जल विद्युत निगम के अधीन जितने भी परियोजनाएं हैं इसकी हम आगे डिस्कस करेंगे। पहला है आपका चुंगर चाल परियोजना। चुंगर चाल परियोजना की कुल विद्युत क्षमता है 240 मेगावाट और इसका निर्माण पूरी पूर्वी धौली गंगा नदी पर हुआ है और ये चुंगर चाल परियोजना पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। अगला है गरबा तवाघाट परियोजना। गरबा तवाघाट परियोजना की कुल विद्युत क्षमता है छः सौ तीस मेगावाट और इसका निर्माण पूर्वी धौली गंगा पर हो रहा है, जो पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है।
अगला है आपका निजी क्षेत्र के अंतर्गत जितने भी परियोजनाएं हैं इसकी हम बात करेंगे। निजी क्षेत्र के अंतर्गत पहला है आपका मोरी हनोल। मोरी हनोल परियोजना जो टोंस नदी पर है और उत्तरकाशी जनपद में है और इसकी कुल विद्युत क्षमता है तिरसठ मेगावाट। दूसरा है आपका हनोल त्यूनी जो टोंस नदी पर बना है और उत्तरकाशी जनपद में स्थित है और इसकी 50 मेगावाट विद्युत क्षमता है। अगला है आपका हनुमान चट्टी जो टोंस नदी पर बना है और उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। इसकी कुल विद्युत क्षमता है 30 मेगावाट। अगला है सयाना चट्टी जो यमुना नदी पर निर्मित है और उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, जिसकी कुल विद्युत क्षमता है 45 मेगावाट। अगला है आपका बड़कोट कुआं। बड़कोट कुआं यमुना नदी पर निर्मित हुआ है और उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। इसकी कुल विद्युत क्षमता है बयालीस मेगावाट। अगला है आपका भिलंगना टू। भिलंगना टू परियोजना जो है ये भिलंगना नदी पर बना है और टिहरी जनपद में स्थित है। इसकी कुल विद्युत क्षमता उनपचास मेगावाट। अगला है आपका सिंगोली भटवाड़ी। सिंगोली भटवाड़ी परियोजना जो है ये मंदाकिनी नदी पर बना है और रुद्रप्रयाग जनपद में स्थित है। इसकी विद्युत क्षमता है 60 मेगावाट। अगला है आपका बद्रीनाथ परियोजना। बद्रीनाथ परियोजना अलकनंदा नदी पर बना है और चमोली जिले में पड़ता है ये बद्रीनाथ परियोजना और इसकी कुल विद्युत क्षमता है 140 मेगावाट। अगला है आपका बगोली बांध परियोजना। बगोली बांध परियोजना पिंडर नदी पर बना है और चमोली जिले में है। इसकी जो विद्युत क्षमता है ये है बहत्तर मेगावाट। अगला है आपका पांडुली बांध। पांडुली बांध पिंडर नदी पर बना है जो चमोली जिले में है और 27 मेगावाट इसकी विद्युत क्षमता है। अगला है आपका मेलखेत। मेलखेत परियोजना। मेलखेत परियोजना पिंडर नदी पर निर्मित है और चमोली जनपद में स्थित है। कुल विद्युत कैपेसिटी है इसकी छप्पन मेगावाट। अगला है आपका मापांग बोगुड्यार। मापांग बोगुड्यार परियोजना जो गौरी गंगा पर बनी है और ये पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। इसकी कुल विद्युत क्षमता है 200 मेगावाट। उर्थिक सोबला परियोजना। उर्थिक सोबला परियोजना पूर्वी धौलीगंगा पर निर्मित है और पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है ये परियोजना, जिसकी कुल विद्युत क्षमता है आपकी 280 मेगावाट। अगला है आपका सेराघाट बांध। सेराघाट बांध परियोजना सरयू नदी पर निर्मित है जो पिथौरागढ़ जनपद के अंतर्गत आता है, जिसकी कुल विद्युत क्षमता है 45 मेगावाट। अगला है आपका पूर्वी रामगंगा बांध। पूर्वी रामगंगा बांध जो पूर्वी रामगंगा नदी पर बना है और पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है, जिसकी कुल विद्युत क्षमता है छियासठ मेगावाट। अगला है आपका कालिका दंतु परियोजना। कालिका दंतु परियोजना काली नदी पर निर्मित है, जो पिथौरागढ़ जनपद के अंतर्गत आता है। कुल विद्युत क्षमता रहेगी इसकी 230 मेगावाट। आगे बढ़ते हैं, अन्य परियोजनाएं भी हैं यहाँ पे आपकी दी हुई। अन्य परियोजनाएं की बात करते हैं। अन्य परियोजनाएं हैं भैरव घाटी फेज वन जो भागीरथी नदी पर बना है और उत्तरकाशी जनपद में है। कुल विद्युत क्षमता है इसकी तीन सौ इक्यासी मेगावाट। अगला है आपका भैरव घाटी फेज टू। भैरव घाटी फेज टू परियोजना भागीरथी नदी पर बना है, जो उत्तरकाशी जनपद में है और इसकी कुल विद्युत क्षमता है 240 मेगावाट। अगला है आपका भैरव घाटी फेज थ्री परियोजना जो भागीरथी नदी पर निर्मित है और इस उत्तरकाशी जनपद के अंतर्गत आता है। इसकी कुल विद्युत क्षमता है 320 मेगावाट। अगला है आपका ताकुला सांकरी परियोजना। ताकुला सांकरी परियोजना टोंस नदी पर निर्मित है, जो उत्तरकाशी जनपद के अंतर्गत आता है और एक सौ इकचालीस मेगावाट इसकी कुल विद्युत क्षमता है। अगला है आपका आराकोट त्यूनी परियोजना। आराकोट त्यूनी परियोजना पाबर नदी पर निर्मित है और उत्तरकाशी जनपद में पड़ता है ये। इक्यासी मेगावाट इसकी कुल विद्युत क्षमता है। अगला है आपका त्यूती प्लासू। अगला है आपका त्यूनी फ्लासू। त्यूनी फ्लासू परियोजना टोंस नदी पर बना है और उत्तरकाशी जनपद के अंतर्गत आता है ये परियोजना भी और छियासठ मेगावाट इसकी कुल विद्युत क्षमता है। अगला है आपका दुनाऊ परियोजना। दुनाऊ परियोजना पूर्वी नयार पर बना है, पौड़ी गढ़वाल जिले के अंतर्गत आता है ये। 1500 किलोवाट इसकी कुल विद्युत क्षमता है। अगला है आपका तुमड़ियाबाद परियोजना जो पीखा नदी पर बना है और उधम सिंह नगर जिले में स्थित है। बेंगुल बांध परियोजना है, बेंगुल व सुखली नदी पर है जो उधम सिंह नगर के अंतर्गत आता है। उसके बाद है आपका हरिपुरा बांध, हरिपुरा बांध बाकरा नदी पर बना है, उधम सिंह नगर जिले में पड़ता है ये। बोर बांध है, बोर बांध बौर व कल ककराला नदी पर है, बौर व ककराला नदी पर बोर बांध निर्मित है जो उधम सिंह नगर में स्थित है। ढोरा बांध है किच्छा नदी पर जो उधम सिंह नगर में स्थित है। नानक सागर बांध है नंधौर नदी पर, उधम सिंह नगर के अंतर्गत आता है ये। कोठार बांध कोशी नदी पर बना है जो अल्मोड़ा जिले में आता है। भालू बांध है रानीखेत में जो अल्मोड़ा जिले के अंतर्गत आता है। भीमताल बांध बना है भीमताल झील पर जो नैनीताल के अंतर्गत आता है। इसके अलावा है पंचेश्वर बांध जो काली नदी पर निर्मित है, चंपावत जिले के अंतर्गत आता है। यह परियोजना भारत नेपाल की संयुक्त परियोजना है, याद रखेंगे भारत और नेपाल की संयुक्त परियोजना अगर पूछी जाती है तो ये है पंचेश्वर बाँध परियोजना। अगला है आपका जमरानी बांध। जमरानी बांध गोला नदी पर निर्मित है जो नैनीताल जनपद में स्थित है। इसके अलावा बात करते हैं कालीगंगा वन लघु जल विद्युत परियोजना। कालीगंगा वन लघु जल विद्युत परियोजना की कुल विद्युत क्षमता चार मेगावाट है और इसका निर्माण ऊखीमठ में कालीगंगा नदी पर हुआ है जो रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। यह परियोजना वर्ष 2013 में आपदा के संपर्क में आने से क्षतिग्रस्त हो गई और वर्ष 2016 में इसका पुनर्निर्माण कार्य प्रारंभ किया गया है जो वर्ष 2020 में पूरा हुआ। तो आप ये सारी चीज़ें याद जरूर करें और नोट डाउन जरूर कर लें, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से। आगे बढ़ते हैं, देखिए इसके अलावा परीक्षा दृष्टि देख लेते हैं। परीक्षा की दृष्टि से और क्या इंपॉर्टेंट। उत्तराखंड जल विद्युत निगम का गठन 1 अप्रैल 2001 में किया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकता है आपका, तो नोट डाउन जरूर कर ले। उत्तराखंड जल विद्युत निगम का गठन 1 अप्रैल 2001 में किया गया। अगला है आपका power transmission corporation of Uttarakhand LTD का गठन 1 जून 2004 को किया गया, तो आप ये भी नोट डाउन जरूर कर लें। अगला है आपका वर्ष 2001 में केंद्र सरकार द्वारा पनचक्की को लघु उद्योग का दर्जा दिया गया।
2001 में। अगला है, उत्तराखंड में वर्ष 2005 से संचालित राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना के अंतर्गत राज्य में प्रत्येक गांव का विद्युतीकरण करने व सभी परिवारों के आवासों तक बिजली पहुंचाने और बीपीएल बीपीएल यानी बिलो पॉवर्टी लाइन परिवारों को निःशुल्क विद्युत सुविधा प्रदान की जा रही है। तो आप ये भी याद रखेंगे। ओके गाइस, आज मैं आपके लिए एक इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आई थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel studywithaim को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।